SCUMA solution chapter 2 physics and mathematics question number 24 find the area bounded by under the curve y is equal to 3x square plus 6x plus 7 and the x axis with the coordinate at x is equal to 5 and x is equal to 10 So now we have to find area under the curve and area under the curve so this is the size of the curve and the x is equal to 5 and x is equal to 10 and then we have to find area So for area find it is not to do this, as many small terms, there is no regular shape, if it is square, rectangle, triangle or triangle इक ट्रीब का एरेड करेंगे एक क ट्रिब का फिर उसको क्या करेंगे एड करदेंगे ठीक है तो छोटी आक्ट का पर इंट करना ही इंटिकेशन ॠीक है तो यहां पर इंटिकेशन को ए अ जीकल टू area is equal to y dx y dx यह आपका y height है और यह dx का एक strip है dx width का x strip है और y height का एक strip है तो ठीक है dx into y तो यह एक area आएगा अब इसका summation करना है यह इसका summation मतलब यह वाला sign integration करना है ठीक है ऐसे बहुत सारे होंगे और कहाँ से कहाँ तक करने हमें x1 से x2 तक करने है यहाँ पर अपने को 5 से 10 करने है तो अपन value put करते है तो अपने पास y है 3 x square plus 6 x plus 7 और integration कहां से कहां तक करना है 5 से 10 तक right okay dx तो यहाँ पर इस term का integration करना है इसका करना है इसका करना है यहाँ पर x की power n का integration क्या होता है x की power n का 1 तो यहां पर देखो क्या आएगा सबसे पहले 3 constant है integration of x square dx plus वापस 6 constant है ठीक है तो 6 integration of x dx फिर 7 constant है यह dx तो यहां पर solve करते है अपन 3 x x square तो x की पावर n का है n 2 है तो x की पावर 2 by 2 plus 1 right okay फिर अपने पास क्या रहा है 6 है x x power 1 है तो x e power 1 plus 1 upon 1 plus 1 right plus 7 अभी यहां पर x नहीं तो x e power 0 बोल सकता हो x e power 0 तो 1 ही होता तो x e power 0 बोल तो x e power 0 plus 1 upon 0 plus 1 right okay तो यह limit कहां से कहां तक है limit अपनी है कहां से कहां तक 5 से 10 तक तो पने पास यह आएगा देखो 3 3 cancel out 2 plus 1 3 होगा यह 3 होगा cancel out यानि x e power 3 फिर यह 2 होगा और यह 6 होगा तो 3 times हो जाएगा और यह x e power 2 आ जाएगा फिर यह क्या है यह 1 यह यह 7 by 1 यह 7 into x x यह limit है from 5 to 10 अब पहले 10 10 पूट करो एक्सीज गया फिर subtract करो फिर 5 पूट करो तो यहां पर 10 पूट करते तो 10 की पावर 3000 plus 300 क्योंकि 100 होगा plus 70 फिर minus करो 5 पूट करेंगा 5 पूट करेंगा 125 और यह 25 is into 3 75 plus 75 35 ओके तो यह कितना आएगा अपने पास या जाएगा 1370-235 यह अपने पास एरिया जाएगा 1135 जो भी मेटर स्कॉयर या सेंटिमेटर स्कॉयर अभी आपने को नहीं दे रहा है तो आपने इनिट स्कॉयर बोल देते हैं ठीक है यह एरिया आजाएगा अंडर 5 एंड 10